नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों ने देखा होगा कि अभी तक हम लोग सिविल सर्विस के बारे में काफ़ी कुछ जानकारी प्राप्त कर चुके हैं। और याद रखिए, आपकी जो मुख्य परीक्षा तक जो शुरू के आपके पाँच पेपर होते हैं, जिसमें एक तो आपका निबंध रहता है और बाकी आप देखते हैं चार आपके जीएस के पेपर होते हैं, सामान्य अध्ययन के। इन्हें किस तरह से इनके बारे में जो भी पॉइंट है, जो भी जानकारी है, आपके दिमाग में जो भी क्वेश्चंस आते रहते हैं इससे रिलेटिव, उन सब के आंसर आपको मिल गए होंगे इन सभी क्लासों में। अगर आप लोगों ने पुरानी ये पिछली क्लासें नहीं देखी हुई हैं तो जाकर आप लोग देख लीजिएगा। सिविल सेवा परीक्षा के नाम से आपकी सूची बनी हुई है, उसी में क्रम से आपकी सभी क्लासें डली हुई है। आपको उदाहरण भी दिया हुआ था कि जब आप लोग प्रारंभिक परीक्षा पास कर लेते हैं तो आप पहुंचते हैं किसमें, मुख्य परीक्षा में। तो मान लीजिए सितंबर, एक सितंबर से आपकी मुख्य परीक्षा शुरू होती है, तो एक सितंबर को आप लोगों ने क्या पेपर दिया था, निबंध का, ऐसे का, ठीक है। फिर आप लोग क्या करेंगे, एक तारीख को, एक सितंबर को आप लोगों ने ऐसे का पेपर दे दिया। फिर आप देखिए कि दो सितंबर आता है। ये ब्लैक बोर्ड भी आप देखिए कि बड़ा मुश्किल होता है लिख पाना। चलिए फिर क्या कर सकते हैं, आप तो इतना समझदार भी हैं, एडजस्ट भी कर सकते हैं। फिर आप देखेंगे दो सितंबर को जो आपका सामान्य अध्ययन पेपर फर्स्ट और सामान्य अध्ययन पेपर सेकंड, दो पेपर आपके दो सितंबर को कवर हो जाएंगे। फिर आप देखेंगे तीन सितंबर आता है, तो इस दिन आप देखेंगे पेपर थर्ड, यानी कि सामान्य अध्ययन paper third, GS paper third आपका, और पेपर फोर यानी कि जीएस पेपर फोर, सामान्य अध्ययन पेपर फोर कवर हो जाएगा। अगर आप लोग क्रम से देखें तो एक, दो, तीन, चार, पाँच पेपर आपके खत्म हो जाएंगे, ठीक है। पहले दिन एक सितंबर को केवल एक ही पेपर होगा, वो निबंध का होगा। दो सितंबर को आप लोग देखेंगे दो पेपर होंगे, सामान्य अध्ययन पेपर फर्स्ट, सामान्य अध्ययन पेपर सेकंड। और याद रखिए दो तारीख को जो पेपर होंगे तो आपको बता दूं, इसमें आप लोग देखेंगे नॉर्मल आपका नौ से बारह रहता है, सुबह नौ से लेकर बारह तक। और फिर आप देखेंगे दूसरा पेपर आपका शाम दो बजे से लेकर पाँच बजे तक रहेगा, ठीक है। और याद रखिए तीनों तीनों दिन में ये लगातार होते हैं पांच पेपर। अगर कोई प्रॉब्लम खड़ी हुई है तो हो सकता है कि आगे पीछे हो जाए। वैसे तो अभी तक देखिए दो हज़ार अठारह देख लीजिए, दो हज़ार उन्नीस देख लीजिए, दो हज़ार बीस देख लीजिए, इसमें आपके लगातार तीन दिनों में आपके ये पांच पेपर खत्म हो जाते हैं। फिर आप देखेंगे कि आपका कुछ दिन का आपको गैप मिलता है, एक वीक का लगभग। फिर आप देखेंगे नेक्स्ट वीक आप देखेंगे क्या क्या होगा आपका पेपर ए, जिसमें आप देखते हैं कि भारतीय संविधान में जो आठवीं अनुसूची है इसमें जो भाषाएं शामिल हैं उनमें से एक भाषा आपको चुननी होगी, उसी के आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। और याद रखिए जो इसे पेपर ए भी कहते हैं या पेपर का भी कह देते हैं आप लोग, प्रश्न पत्र का, तो ये आपका नौ से बारह माना जाता है। सामान्यतः आप देखेंगे नौ सुबह नौ बजे से आपका दोपहर बारह बजे तक। और जो आप देखते हैं पेपर सेकंड, पेपर बी जिसे कहते हैं आप लोग, ए आप देखेंगे सुबह के बाद आपका शाम के दो बजे से लेकर पाँच बजे तक आपका प्रश्न पत्र बी जो इंग्लिश में होता है, अनिवार्य होता है, ये आपका हो जाएगा। ठीक है। और अगर हम लोग पहले प्रश्न पत्र की बात करें एक ही, या जिसे आप लोग का कह लीजिए, जो भी कहना हो आपको, तो ये आपका कितने नंबर का रहेगा? ये आपका रहेगा तीन सौ नंबर का। कितने घंटे समय मिलेगा इसके लिए? तीन घंटे समय मिलेगा। पेपर पेपर बी भी कितने नंबर का रहेगा? ए भी आप देखेंगे तीन सौ नंबर का रहेगा। इसके लिए भी कितना टाइम मिलेगा आपको सॉल्व करने के लिए? तीन घंटे का टाइम मिलेगा। और आपको एक और दिलचस्प बात बताता हूं, इन दोनों पेपर के नंबर आपके मेरिट लिस्ट में नहीं जुड़ते हैं। फिर से सुन लीजिए, जो आपका मेरिट लिस्ट बनती है ना 2025 टोटल नंबर में से, उसी के आधार पर आपको रैंकिंग मिलती है। उसमें इन दोनों के पेपर के नंबर नहीं जुड़ते हैं। ये केवल आप देखेंगे क्वालिफाई रहते हैं। पेपर ए और पेपर बी केवल क्वालिफाई रहता है। इन दोनों पेपर में आपको 25% नंबर चाहिए होते हैं। 300 नंबर में से मान लीजिए पेपर ए है आपका और आप लोगों ने हिंदी ली हुई है, हिंदी भाषा चुनी हुई है, तो ये पेपर 300 नंबर का होगा। इसमें आपको 25% अंक प्राप्त करना जरूरी होगा और आप लोग पास हो जाएंगे। इसी तरह पेपर बी में भी आप देखिए, जो इंग्लिश का होगा आपका, इसमें भी आप देखेंगे 300 नंबर में से 25% आपको नंबर क्वालिफाई करने के लिए ज़रूरी रहेगा। अगर आपके 25% नंबर आ जाते हैं तो आप काफ़ी हैं, ठीक है, आप लोग पास करना अनिवार्य है। और इसीलिए आप देखते हैं कि जब आप लोग मुख्य परीक्षा की तैयारी करते हैं तो इन पेपर पर कम ही जोर देते हैं आप लोग, कम ही ध्यान देते हैं आप लोग। लेकिन याद रखिए इनका भी महत्व है। अगर आप लोग इनमें नहीं पास कर पाते हैं तो मतलब क्या रह गया, आप लोग आप लोग देखिए कि आप वैसे भी बाहर हो जाएंगे, तो इन्हें भी आप लोगों को पढ़ना है। इनसे ज़्यादा आप लोगों को ध्यान देने की ज़रूरत है पेपर एक दो तीन चार जो आपके जीएस के होते हैं, निबंध के बारे में और ऑप्शनल पर, तो ये आप लोग याद रखिएगा। अब इसमें क्या पूछा जाएगा इन्हें भी बता देता हूँ। तो मान लीजिए कि आप हिंदी भाषा चुनते हैं, आप हिंदी भाषा चुनते हैं और याद रखिए इसमें आठवीं अनुसूची में जो भी आपकी बाईस भाषाएं शामिल हैं, इनमें से कोई भी आप एक भाषा चुन सकते हैं। जैसे आपने हिंदी भाषा चुनी हुई है तो इसमें आप देखेंगे हिंदी में आपके क्वेश्चंस क्या पूछे जाएंगे। इसमें आप देखेंगे कि आपके पास विभिन्न तरह के क्वेश्चंस आएंगे। आपको एक तो आप देखेंगे कि इसमें आप लोगों को टोटल क्वेश्चंस लगभग आप देखेंगे पांच क्वेश्चंस के करीब आपको मिलते हैं। पाँच छः क्वेश्चंस आप छः क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। इसमें भारतीय भाषाओं में से एक भाषा जो संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल है उसे पेपर का के लिए उम्मीदवार द्वारा चयनित किया जाता है। यह प्रश्न पत्र अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड और सिक्किम के रहने वाले उम्मीदवारों के लिए अनिवार्य नहीं है, बाकी राज्यों के लिए अनिवार्य है। इस पेपर का पूर्णांक आप देखेंगे 300 नंबर का रहता है और जिसमें क्वालिफाइंग अंक 75 रहते हैं, यानी कि मिनिमम आपको 75 नंबर इसमें लाना ही होगा, यानी कि टोटल 25% एक तरह से। इस प्रश्न पत्र में पैटर्न मोटे तौर पर क्या रहेगा, बोधगम्यता, जिसे आप लोग क्या कह देते हैं, कॉम्प्रिहेंशन, कॉम्प्रिहेंशन पैसेज, ठीक है। और इसमें आप देखेंगे संक्षिप्त लेखन, शब्द प्रयोग व शब्द भंडार, लघु निबंध, अंग्रेजी से भा से भारतीय भाषा और भारतीय भाषा से अंग्रेजी भाषा में अनुवाद। आप लोग जब छोटी क्लासों में थे या बारहवीं में तक थे तो इस तरह के आप देखते होंगे कि इस तरह का अनुवाद करने के लिए क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते थे। तो ये आप लोगों ने हिंदी अगर एक तरह से ली हुई है तो उसका ये पाठ्यक्रम हो गया, ठीक है। इसमें आप लोगों को बताऊं तो आप देखेंगे इसमें एक तरह से आपके पहला प्रश्न पत्र 2020 का बता रहा हूं, वैसे आने वाले समय में हम लोग हर क्वेश्चंस पेपर को देखेंगे। तो पहला क्वेश्चन तो यही पूछता है कि निम्नलिखित में से एक विषय पर आपको 600 शब्द में निबंध लिखना है, ठीक है। एक क्वेश्चन दे देगा, उसमें चार विकल्प दे देगा और आपसे कहेगा कि इनमें से चार में से एक आप लोग चुनिए और आपको क्या करना है, 600 शब्दों में उस पर निबंध लिखना होगा।
और ये आपका 100 नंबर का रहेगा, ठीक है। फिर आप देखिए कि दूसरा क्वेश्चन में पूछ लेगा कि निम्नलिखित गद्यांशों को ध्यानपूर्वक पढ़िए, उसके आधार पर नीचे जो प्रश्न दिए गए उन्हें आप लोगों को लिखना है। ये टोटल आपका प्रश्न 60 नंबर का रहेगा, ठीक है। फिर आप देखिए तीसरा, निम्नलिखित अनुच्छेद का सारांश लगभग एक तिहाई शब्दों में लिखिए और इसका शीर्षक लिखने की आवश्यकता नहीं है, सारांश अपने शब्दों में ही लिखना है। ये क्वेश्चन आपका तीसरा भी 60 नंबर का रहेगा। फिर आप देखेंगे कि चौथा पेपर निम्नलिखित गद्यांश का अंग्रेजी में अनुवाद करने के लिए आपसे पूछेगा और पांचवें पेपर में आपसे कहेगा कि निम्नलिखित गद्यांश का हिंदी में अनुवाद करने के लिए आएगा, यानी कि अंग्रेजी से हिंदी में आपको अनुवाद करना होगा। और छठवें क्वेश्चन में आपसे पूछेगा निम्नलिखित मुहावरों का अर्थ स्पष्ट करते हुए उनका वाक्यों में प्रयोग कीजिए। और इसी में आप लोग बी आपको देखने को मिल जाएगा क्वेश्चन नंबर छठवें में, निम्नलिखित वाक्यों के शुद्ध रूप लिखना है आपको, ठीक है, ये भी आप लोग देख, देख सकते हैं। छठवें में सी ऑप्शन और रहेगा, निम्नलिखित शब्दों में दो दो पर्यायवाची लिखना होगा आपको, इसमें एक और डी रहेगा। निम्नलिखित युग्मों को इस तरह से वाक्य में प्रयुक्त कीजिए कि उनका अर्थ और अंतर स्पष्ट हो जाए। इस तरह से आपका जो हिंदी रहेगा इनमें आपके ये क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। और बाकी आपकी भाषाएं जो भी आप लोग चयन करते हैं उस हिसाब से आप लोग डाउनलोड करके पेपर देखते रहिएगा। लेकिन ये 300 नंबर का रहेगा, इसमें 25% नंबर आपको लाना होगा। और आगे इसके नंबर का कोई आप देखिए कि मेरिट लिस्ट इसके आधार पर नहीं बनेगी। लेकिन वही हाल है कि सी सेट में आपका सी सेट के हिसाब से आपकी मुख्य परीक्षा में जाने के लिए कोई मेरिट लिस्ट नहीं बनती है, लेकिन आप देखते हैं कि क्वालिफाई करना अनिवार्य होता है। अगर कोई क्वालिफाई नहीं कर पाता है और पहले सामान्य अध्ययन पेपर फर्स्ट में आपके अगर 180 नंबर, नंबर भी है 200 में से, तब भी आप लोग फेल मान लिए जाओगे। तो विशेष तौर पर आप लोगों को ये ध्यान रखना होगा। अब बात करते हैं अंग्रेजी भाषा की, जिसे आप लोग पेपर बी कहते हैं। और याद रखिए जिस दिन आपका paper first A, paper A होगा उसी दिन आपका पेपर बी भी हो जाएगा, 2 से 5 बजे के बीच शाम, ठीक है। तो इसमें क्या पूछेगा आपसे, इस पेपर का पूर्णांक 300 रहेगा और जिसमें क्वालिफाइंग अंक, अंक 75 यानी कि 25% निर्धारित किए गए। इसके नंबर भी आप देखिए कि आपके फाइनल जो मेरिट लिस्ट बनती है उसमें नहीं जुड़ेंगे, उसमें केवल कौन-कौन से जुड़ेंगे, जो निबंध है उसके नंबर जुड़ेंगे, जो आपका सामान्य अध्ययन पेपर फर्स्ट है इसके नंबर भी जुड़ेंगे, सामान्य अध्ययन पेपर सेकंड इसके नंबर भी जुड़ेंगे, सामान्य अध्ययन पेपर थर्ड इसके नंबर भी जुड़ेंगे, सामान्य अध्ययन पेपर फोर इसके भी नंबर जुड़ेंगे। और जो ऑप्शनल रहता है, विकल्प ही रहता है, जो दो क्वेश्चंस पेपर होते हैं उन दोनों के नंबर जुड़ते हैं। इस तरह से टोटल आप देखेंगे आपके कितने नंबर हो जाते हैं, इस तरह से आपकी 1750 मुख्य परीक्षा के क्वेश्चन कितने नंबर हो जाते हैं। और 1750 में आप देखिए इंटरव्यू के 275 हो गए, इस तरह से टोटल आपकी 2025 नंबर हो जाते हैं। इसी के आधार पर आपको कोई पद मिलता है, आपका फाइनल मेरिट लिस्ट बनती है। समझ रहे हैं आप लोग? तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। और इसमें क्या पूछेगा अंग्रेजी में आपसे, तो आपको बता दूं इसमें आपका एक तो आप लोगों को मालूम होना चाहिए, इसके पैटर्न में आप देखेंगे कि आपका कॉम्प्रिहेंशन ऑफ गिवन पैसेज, और इसमें आप देखेंगे कि प्रेसी राइटिंग संक्षिप्त लेखन, और इसमें usage and vocabulary short essay, ये आपके इस, इससे पूछे जाएंगे एक तरह से, ठीक है। और भारतीय भाषाओं और अंग्रेजी के प्रश्न पत्र का मैट्रिकुलेशन या समकक्ष स्तर के हो, होंगे, जिसमें केवल अर्हता प्राप्त यानी कि आपको केवल पासिंग मार्क्स यानी कि क्वालिफाई करना होगा। इन प्रश्न पत्रों के जो प्राप्त अंकों की योग्यता क्रम निर्धारित करने में नहीं गिना जाएगा, यानी कि फाइनल मेरिट लिस्ट में ये नंबर आपको नहीं जुड़ेंगे। उम्मीदवारों को क्वालिफाई अंग्रेजी और एक भारतीय भाषा के प्रश्न पत्रों का उत्तर क्रमशः अंग्रेजी और संबंधित भारतीय भाषा में ही लिखना होगा, यदि किसी प्रश्न विशेष में अन्यथा निर्दिष्ट ना हो तो। सभी उम्मीदवारों के निबंध और सामान्य अध्ययन और वैकल्पिक विषय के प्रश्न पत्रों से ही मूल्यांकन होगा, इन्हें याद रखिए। भारतीय भाषा और अंग्रेजी की उन अर्हक प्रश्न पत्रों के साथ ही किया जाएगा कि परंतु निबंध और सामान्य अध्ययन और वैकल्पिक विषय के प्रश्न पत्रों पर केवल ऐसे उम्मीदवारों के मामले में विचार किया जाएगा जो इन अर्हक प्रश्न पत्रों में न्यूनतम मानकों के रूप में भा, भारतीय भाषा में 25% और अंग्रेजी में 25% अंक प्राप्त होते हैं। इनका सीधा सा कहने का मतलब है कि आप अगर इन दोनों पेपर में क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं तो कोई मतलब नहीं रहा है आपका कि आप लोगों ने निबंध कितना अच्छा लिखा था, वो चार सामान्य अध्ययन के पेपर किस तरह से दिए थे, ऑप्शनल आपका कितना अच्छा था। इनमें अनिवार्य रूप से आपको 25% नंबर चाहिए होंगे, क्वालिफाई करना ही होगा, तभी आप लोगों के लिए कुछ फायदा रहेगा, कुछ रिजल्ट मिलेगा, ये आप लोग याद रखिए। और अंग्रेजी का भी आप सभी जानते हैं कि 300 नंबर का रहता है, 3 घंटे का रहता है। इसमें भी आप देखेंगे कि आपको एक, एक तरह से आपका निबंध आता रहता है, पैसे आता रहता है उनसे आंसर छांटने के लिए, तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं।
तो इन सभी पेपरों को आप लोग डाउनलोड करके एक दो बार देख लीजिएगा, और नहीं तो आने वाले समय में हम लोग भी देखेंगे आपके प्रीलिम्स के स-, पाँच से छः साल पुराने क्वेश्चंस पे पेपर देखेंगे, मुख्य परीक्षा के भी देखेंगे, निबंध भी देखेंगे, और ये वैकल्पिक जो आपके क्वालिफाइंग पेपर हैं, ए बी पेपर ए और पेपर बी, इसे भी हम लोग देखेंगे, और हम लोग आपके ऑप्शनल को भी देखेंगे, हिस्ट्री और ज्योग्राफी, ठीक है, जियोग्राफी और बाकी आप लोग बताएं तो उसे भी हम लोग देख लेंगे। तो ए पेपर ए और पेपर बी की कहानी, पेपर ए और पेपर बी की कहानी। अभी तक आपका क्या-क्या हो चुका है आप देखिए, क्या-क्या हो चुका है फिर से बता देता हूं। निबंध खत्म हो चुका है, जो जीएस के पेपर आपके चार हैं, जनरल स्टडीज के पेपर एक, पेपर दो, पेपर तीन, पेपर चार, इन्हें भी हम लोग खत्म कर चुके हैं। जो आपके कंपलसरी पेपर हैं पेपर ए और पेपर बी, इन्हें भी हम लोग खत्म कर चुके हैं। अब बचता है आपका ऑप्शनल। जैसे मान लीजिए आप लोगों ने हिस्ट्री ली हुई है या आप लोगों ने जियोग्राफी ली हुई है, तो आप लोगों के दो पेपर होंगे। और याद रखिए इसी के दूसरे दिन सामान्यतः यही परिस्थिति रही है, यानी कि मान लीजिए कि आपने तीन दिनों में, शुरू के तीन दिनों में पांच पेपर खत्म कर दिए थे तीन तारीख तक, फिर मान लीजिए कि छः दिन का आपको गैप मिल गया, कितना, छः पाँच छः दिन का आपको गैप मिल गया, और उसके बाद आप देखेंगे कि अगले दिन आपका छः दिन के गैप के बाद, एक तरह से आपका पाँच छः दिन के गैप के बाद आपका हिंदी का पेपर खत्म हो जाता है और अनिवार्य इंग्लिश का पेपर खत्म हो जाता है, पेपर ए और पेपर बी खत्म हो जाता है। उसके अगले दिन ही आपका ऑप्शनल होगा। क्या होगा? ऑप्शनल होगा। और ऑप्शनल में दो पेपर रहेंगे, पेपर ऑप्शनल पेपर एक। जैसे आप लोगों ने हिस्ट्री लिए हुआ है तो दोनों पेपर हिस्ट्री के ही रहेंगे, ऐसा नहीं कि पहला पेपर आपका हिस्ट्री का होगा दूसरा आपका जियोग्राफी का हो गया, ये भी आप लोग याद रखिए। मान लीजिए हिस्ट्री का लिया हुआ है तो पेपर फर्स्ट हिस्ट्री का नौ से बारह के बीच आपका सुबह नौ से लेकर बारह के बीच खत्म हो जाएगा, और दूसरा पेपर आप देखेंगे दो से पाँच के बीच खत्म आपका हो जाएगा। यहाँ आपकी मुख्य परीक्षा खत्म हो गई। अब रिजल्ट आएगा, उसके बाद आप देखेंगे कि दो से ढाई तीन महीने बाद आपका इंटरव्यू होगा, और उसके दो ढाई महीने बाद आपका फाइनल लिस्ट आ जाएगी, फाइनल रिजल्ट आ जाएगा। तो चलिए अगली क्लास में हम लोग ऑप्शनल के बारे में बात करेंगे, उसका जो भी पाठ्यक्रम है, जो भी सिलेबस है, उस पर भी हम लोग बात करेंगे। लेकिन आपको बता दूं, हम लोग हिस्ट्री ऑप्शनल देखेंगे और जियोग्राफी आपका ऑप्शनल देखेंगे। बाकी अगर आप लोग कोई सब्जेक्ट लेते हैं तो उसका सिलेबस आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, पैटर्न वही रहेगा, बस सिलेबस बदल जाएगा। चलिए मिलते हैं, आप लोग आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करती रहिए, और आप लोग NCERT पढ़ना शुरू कर दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि उसके बिना कुछ नहीं उखड़ने वाला है।